इस विंटर में का तो आपको आलस आती है या ठंड लगती है, ऊपर से अगर organization करना हो, कोई भी DIY करना है तो उसकी तो बात ही छोड़ दे। तो आज के वीडियो में हम zero cost home hacks जानेंगे जो आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को आसान बना देंगे। तो आप देख सकते हो कन्या पूजन वगैरह रहता है और कभी-कभी गिफ्ट में भी इस तरह की स्टील की कटोरी मिल जाती है। बहुत सारी हो, दो तीन हो तो भी गेस्ट आते हैं तो उसमें चटनी वगैरह दे सकते हैं, पर एक ही रहती है तो इसका क्या हम करें, इसमें नहीं सब्जी आती, उतनी वाली छोटी रहती है। तो हम रुई की जो दिया बनाते हैं उसको इसमें रख सकते हैं और इसमें घी डाल के इसको भिगो सकते हैं। तो क्या रहता है, जो भी कटोरी है वो भी यूज़ हो जाएगी और बिल्कुल नई भी रहती है। और अगर आपके पास स्टील की कटोरी ना हो तो भी आप यूज़ एंड थ्रो वाले जो प्लास्टिक के कंटेनर मिलते हैं मार्केट में, इसका यूज़ कर सकते हो, उसमें लीड भी रहती है। और यहाँ पर अभी आता है कि यहाँ पर लीड तो है नहीं, और क्या रहता है कि घी की स्मेल ज़्यादा देर बाद आने लगती है, तो इसके लिए भी मेरे पास एक जुगाड़ है। आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने अमूल घी का यूज़ किया है, तो उसमें दो लीड आती है, तो उसमें से एक आप रख दो और दूसरी लीड जो है इसे ढकने के लिए रख दो। और यहाँ पर मैं थोड़ी जो दिया भिगोती हूँ उसमें कपूर की गोली पर रख देती हूँ, क्योंकि उसमें से अच्छी सी स्मेल आती है जब हम दिया बाती करते हैं। तो इस तरह से लीड भी रख दी तो एक अच्छा सा जो है हमारे पास zero cost organizer बन गया। यहाँ पर मैं kitchen tips भी दूंगी कि जब भी हम दिया भिगोते हैं घी से तो कभी-कभी जो रेगुलर घी आता है वो ख़त्म नहीं होता और उसी दौरान दिया हमारा ख़त्म हो जाता है, तो वो जूठन वाला जो घी है वो इसमें हम ऐड नहीं कर सकते। तो एक एक्स्ट्रा घी की बोतल घर में रखो जो आप दिया को भिगोने के लिए यूज़ करो। और ज़्यादातर जो मंदिर में रखने के लिए, पूजा पाठ में रखने के लिए उसका यूज़ हो, उस तरह से रखो, वरना क्या है कि प्रॉब्लम हो जाती है, फिर से लेना जाना पड़ता है। और नेक्स्ट हैक है कि आप इस तरह से करी पत्ता सबके ही आंगन में लगा हुआ रहता है, नहीं लगा हुआ रहता तो भी चीप रेट में वो मिल जाता है। तो इसको आपको सुखा देना है और फिर इस तरह से पाउडर कर देना है हाथों से, आ, मिक्सर ग्राइंडर में नहीं करना, वरना वो थोड़ा स्ट्रेन करने में मुश्किल ही रहती है। और यहाँ पर बेसिकली हमें क्या करना है, मैं एक ऑयल रख बनाकर रखती हूँ जो नॉर्मली मैं यूज़ करती हूँ। तो उसमें मैंने क्या किया कि गैस स्टोव पर रख दिया है, फिर यहाँ पर धीमी आंच ही आपको रखनी है और जो करी पत्ता है उसमें ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। पाँच मिनट आपको धीमी आंच पर इसको पकाना है और फिर इसको बाहर निकाल के फिर इसको ठंडा होने देना है और फिर इसको ट्रेनर पे स्ट्रेन कर लेना है। तो एक अच्छा सा ऑयल बन जाएगा जो आपके ग्रे हेयर आते हैं उसको रोकने में बहुत ही हेल्प करेगा। तो बस आपको कुछ करना नहीं है, खाली करी पत्ते का ऑयल बना लेना है और नॉर्मल ऑयल में लगा देना है। और जो ये ऑयल मैंने बनाया उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। और अगर आप इस तरह से kitchen या कोई भी डोर का वर्टिकल जो स्पेस है वो आप यूज़ नहीं करते तो बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप बहुत सारी चीज़ें हैंग कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। खासकर जिसका स्मॉल kitchen हो, स्मॉल घर हो, उसके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो हैंडल है इस पर मैंने बहुत सारे टिफिन बॉक्स वगैरह और नॉर्मल जो पर्स वगैरह हो गया वो हैंग किया है। ये तो आप कर ही सकते हो, पर इसको अच्छे से थोड़ा क्यों ना ऑर्गेनाइज हम कर दे तो सबके ही घर में इस तरह की कमांड हुक रहती है, बहुत अच्छे अच्छे पैटर्न में मिलती है। तो बस इसको ले लेना है और जो डोर है उसके बैक साइड में इसको प्लेस कर देना है और सारी ही चीज़ें हैंग कर देनी है। और जो भी आप देख सकते हो हैंडल में मेरा लगा हुआ था वो सारी ही मैंने पर्स वगैरह यहाँ पर हैंग कर दिया। तो अच्छा भी लग रहा है, हैंडी भी लगता है, ऑर्गेनाइज लगता है और क्लटर फ्री भी लगता है। तो इस तरह से डोर बंद करते हैं तो भी स्पेस रहती है, तो वो बहुत सारी चीज़ें हम हैंग करेंगे तो भी ये फंसेगा नहीं डोर। तो इसी तरह जो बाहर पर्स था उसको ही मैंने हैंग कर दिया। और जो हेयर बैंड है आप देख सकते हो इस तरह की क्लिप वगैरह वो भी आप यहाँ पर हैंग कर सकते हो। उसी तरह जब भी हम आटा वगैरह लेते हैं या कोई भी ग्रोसरी वगैरह लेते हैं तो इस तरह से थिक वाली पॉलीथीन बैग आती है। इसका यूज़ आप एज ए ऑर्गेनाइज़र जो क्लोथिस ऑर्गेनाइज़र बना बनाते हैं उसके लाइनिंग में तो यूज़ कर ही सकते हैं, पर आपको उसमें यूज़ नहीं करना। तो इस तरह हम ग्रोसरी की बैग को डस्टबिन में रखते हैं एज ए गार्बेज बैग, तो आप इसका भी use as a garbage bag कर सकते हो। और अगर इस तरह से बड़ी हो तो आप क्या कर सकते हो, मिडल में से कट कर सकते हो, या फिर आप दो कट लगा दो मिडल में और इस तरह से आप रख दो तो भी ये है वो बाहर नहीं निकलेगी। और ये एक इको फ्रेंडली आइडिया भी है। इसी तरह दूसरा एक इको फ्रेंडली आइडिया है किस तरह से प्लास्टिक का रीयूज़ होता है। तो यहाँ पर ये बहुत सारी लीड्स हमारे पास रहती है, मेरे दही के डिब्बे की लीड है, बहुत सारी लीड रहती है। तो यहाँ पर मैंने कंटेनर ले लिया है, ऊपर लीड को रख दिया है। अब एक नाइफ लूँगी और इसको गर्म कर लूँगी और इस नाइफ से इस लीड में पूरे ही में मैं होल लगा दूँगी इस तरह से। और आप चाहो तो ड्रिल से भी कर सकते हो। और इसमें से कोई भी hacks आपको पसंद हो और इसमें से कोई भी hacks आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अभी ही वीडियो को लाइक कर देना। और बस इस तरह से सारा ही लीड में होल बन गया है। और यहाँ पर इतनी सारी बहुत साइजेस में हमारे पास ये लीड्स रहती ही है, जिसका आप नॉर्मली भी यूज़ कर सकते हो। पर क्या रहता है कि जब कोई भी गर्म चीज़ को हम ढकते हैं लीड से तो उसमें स्टीम निकालना बहुत ही ज़रूरी रहता है। तो इसीलिए मैंने इसमें होल लगाए हैं, वरना आप एज इट इज़ भी यूज़ कर सकते हो। और अगर आप मेरे बारे में ज़्यादा जानना चाहते हो तो मेरी vlog की चैनल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दी है। उसी तरह हम इसी लीड का यूज़ कर सकते हैं जो प्लांट के नीचे रखने में एज ए ड्रिपर ट्रे, तो जो भी एक्सेस वाटर होता है वो नीचे नहीं गिरता और इस ट्रे में जमा रहता है। अगर एक्सेस वाटर हम कभी कर देते हैं तो तो बस मैंने पूरे ही घर में जो भी इंडोर प्लांट थे उसके नीचे रख दिया। और ये प्लांटर मेरा बड़ा था तो उसके नीचे दो मैंने इस तरह की लीड रख दी है। तो एक अच्छा ये आइडिया है और हमें लीड का भी रीयूज़ हो जाएगा और इको फ्रेंडली भी है। उसी तरह से आप देख सकते हो इस तरह से कोई भी पकौड़े वगैरह बन जाता है तो उसका बैटर कभी-कभी रह जाता है, तो उसका यूज़ हम नेक्स्ट दिन इस तरह से चीला बनाने में कर सकते हैं, या फिर एक ही बैटर एक टाइम बना दो और दो रेसिपी बना दो तो भी बहुत सारा टाइम बचेगा, यानी कि एक तरह से मील प्लानिंग भी हो जाएगी। पर मेरा ये बैटर बचा हुआ था उसमें से मैंने चीला बनाया है, तो एक अच्छा सा ब्रेकफास्ट बन जाएगा, बच्चों को भी अच्छा लगेगा। और इसमें थोड़े मसाले ऐड करने हो तो भी कर सकते हो। तो I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगेगा। उसी आशा के साथ मिलते हैं नए वीडियो में।